नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप लोगों का आपकी नेक्स्ट क्लास में। जैसा कि आपको सुबह भी मैंने इसका इंफॉर्मेशन आपको दे दी थी कि आज हम उत्तरवर्ती मुगल सम्राट के बारे में पढ़ेंगे। जल्दी से क्लास को शेयर करो और जब तक आप क्लास को शेयर करोगे तब तक मैं आपको जो बहुत जानकारी इन्फॉर्मेशन आपको मुझे देनी होती है वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ, जो आपके कहीं ना कहीं फायदे की ही है। ठीक है, जल्दी से क्लास को शेयर कीजिए। विनायक, आर्याज हर्ट और ये आकाश महाजन, ठीक है, क्लास को शेयर करते चलो भाई। आज का सेशन बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज आप देखिए, चूंकि आप कल पढ़ रहे थे मुगल साम्राज्य के पतन के बारे में, पतन के कारण आपने पढ़े, और आज आप पढ़ने वाले हैं कि आखिरकार पतन के दौर में कौन-कौन बादशाह हुए और उन्होंने क्या-क्या कमियां की थी। ठीक है, ओके, चलिए कुछ एक नेसेसरी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए। My self Sushanth Kumar Sharma. Okay, देखिए आपका स्वागत है Unacademy UPSC CSE Hindi पर। UPSC Combat मैंने आपको बताया था कि 60 मिनट में 56 क्वेश्चन और आपको ये मिलने वाले प्राइजेस आप इनको देख सकते हैं। ये जो प्राइस है आपको मिलने वाले हैं अगर आप सब्सक्रिप्शन करते हैं, ठीक है। और साथ में सी, अगर आप रैंक 1 से 3 लाते हैं तो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन का जो प्लस सब्सक्रिप्शन है वो भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। ओके, सालाना जो आपका सब्सक्रिप्शन है, जो एक ईयरली सब्सक्रिप्शन होता है, उस सब्सक्रिप्शन पर 15 अगस्त है ना, फ्रीडम जो हमारा दिवस है, आजादी का दिवस है, उस पर हमको क्या देखने को मिल रहा है, आपको 1 साल, 2 साल, 3 साल के लिए कुछ फ्लैट डिस्काउंट आप लोगों को मिल रहा है। इसी फ्लैट डिस्काउंट के बाद आपकी ये फीस 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, 3 साल के लिए आपको मिल जाएगी ऑन प्लस UPSC कोर्स के लिए, है ना। इसको आप परचेज कर सकते हैं। ओके, ऑप्शनल, ऑप्शनल के लिए हमारी एक शानदार टीम आपके साथ, साथ में आपके लिए मिलने वाले हैं टेस्ट सीरीज। मैंने बत, मैं हर बार एक बात क्लास में कहता हूं कि भाई बिना टेस्ट सीरीज के करने से कोई मतलब नहीं है। आप टेस्ट सीरीज आप पढ़ते रहो और अगर आप टेस्ट सीरीज नहीं लगा रहे हैं तो फिर कोई लेना देना नहीं है आपकी प्रिपरेशन का खास। ठीक है, बात 21 टेस्ट हैं जिसमें 16 सेक्शनल टेस्ट होंगे और 5 होंगे फुल लेंथ टेस्ट। कौन से होंगे? फुल लेंथ टेस्ट होंगे और इनका जो प्राइस है 15,000 रुपए। आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिए मेरा कोड एस एस एच टेन, इसको ध्यान रखिए, एस एस एच टेन मेरा कोड है। इस कोड को लगाकर भी आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा सहायक होने वाले हैं। आप UPSC का कोई भी बैच मार्केट से परचेज कीजिए तो सीधी सी बात है, जब आप उसकी कीमत पे करते हो, जब आप उसकी कीमत देते हो, तो अगर आप ओवरऑल वर्थ निकालो कि भाई इतना सब चीज जिसमें ऑप्शनल हो गया, प्रीलिम्स हो गया, बुक हो गई है ना, और नोट्स हो गए, ठीक है। सर ये मेरी लाइव फर्स्ट क्लास है बट मैंने आपकी तीनों रिकॉर्डेड वीडियो क्लास देखी है, thank you Anisha, है ना। शेयर करते रहिए फिर भी क्लास को, आप शेयर करते रहिए, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ लीजिए, है ना। क्लास को शुरू करने वाले हैं तो उसकी वर्थ आपको मिलेगी 2.3 लाख, लेकिन अनअकैडमी का स्पेशल ऑफर 57.5 के में आप इन सभी सुविधाओं के साथ बैच को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को अनअकैडमी के साथ बहुत बेहतर आप बना सकते हैं। ठीक है, आगे चलिए और बता दें आपको कुछ और बहुत सारी चीजें हैं जो आपके लिए हैं।
UPSC CSE महा सब्सक्रिप्शन ऑफर, ठीक है, और इसको 1 ईयर प्लान 2022 तक, 2 year plan validity till mains, ये ध्यान रखना, ये इस पे मेंस तक 2023 तक आप इसको एस एस एच टेन सब्सक्रिप्शन लगाकर आप इसको खरीद सकते हैं, ठीक है। साथ में आप UPSC test सीरीज 80 टेस्टों की एक सीरीज जिसमें आपको 50 टेस्ट एक साथ और 30 टेस्ट एक साथ, ये भी आपको मिल जाएंगे रुपए कितना, free with 1 year subscription and onward. 30,000 रुपए में आप टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं। टेस्ट सीरीज में आप अपने हिसाब से देख लेना कि आपको कौन सी टेस्ट सीरीज ज्यादा सूट कर रही है, तो टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है और आपको, आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए साहब, आइकॉनिक प्लस क्लासेस जिसके ये फीचर हैं, आप आइकॉनिक प्लस क्लासेस का सब्सक्रिप्शन भी आप परचेज कर सकते हैं, जो आपको बड़ा हेल्पफुल साबित हो सकता है, ठीक है। आपके प्रिपरेशन में चार चांद लगा देगा, क्या लगा देगा, चार चांद, ठीक है। इसके फीचर्स हैं study planner, study material, expert guidelines, test analysis. Test देना ही कुछ नहीं, सब कुछ नहीं होता, टेस्ट के बाद उसका एनालिसिस करवाना भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन आपकी तैयारी का होता है, जो को आपको आइकॉनिक प्लस क्लासेस में ये फीचर आपको मिलेगा। ओके, देखिए सब्सक्रिप्शन का मैंने बताया था आपको कि छह सिक्स मंथ और से आपको डिस्काउंट के साथ ये सब्सक्रिप्शन मिल रहे हैं। जो 40,500 रुपए का सब्सक्रिप्शन था वो सब्सक्रिप्शन आपको 36,500 रुपए का मिलेगा। गेट सब्सक्राइब नाउ, है ना। आप एस एस एच टेन लगा सकते हैं, जो अप्लाई कोड है इसको अप्लाई करके आपको सब्सक्रिप्शन भी में भी आपको छूट मिलेगी। ओके, ठीक है। मैंने वही बताया कि आपके पास मंथली पेमेंट करने का भी ऑप्शनल के रिगार्डिंग आप मंथली भी पेमेंट कर सकते हैं। आप ऑप्शनल का कोर्स परचेज करिए, आप मंथली पेमेंट भी उसमें कर सकते हैं और आप कोड अप्लाई करते हैं तो 10% डिस्काउंट के बाद आपकी ये जो कीमत है, जैसे 36 मंथ की 50,000 थी तो घटने का कितना हो जाएगी, 45,000, 31389 और ये हो जाएगी 1250। आपको कोड क्या लगाना होगा, एस एस एच टेन। इस अप्लाई कोड के साथ आप परचेज कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज, मैंने कहा कि टेस्ट सीरीज तो एक बार एनालिसिस करके अपने हिसाब से आप टेस्ट सीरीज ले लीजिए, it's too beneficiary for you. Special class, special class हम जल्दी शुरू करने वाले हैं। ये सभी स्पेशल क्लास के फीचर हैं, ठीक है, जिसमें आपको क्या मिलेगा, live interaction, pools learner, raise your hand, मतलब आप अपना डाउट भी पूछ सकते हैं, है ना, लेक्चर नोट्स, है ना, ये सब आपको मिलेगा any time anywhere. Plus classes के फीचर हैं, आप प्लस क्लासेस भी आप ज्वाइन करेंगे तो बहुत बेहतर आपको प्रिपरेशन आपकी हो जाने वाली है। ओके, और हमारा गोल लेट्स क्रैक इट, है ना, और मैं इसको लेमैन लैंग्वेज बोलता हूं कि तब तक जब तक तोड़ेंगे नहीं जब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। अनअकैडमी लेट्स क्रैक इट, और आप हैं एक शानदार प्लेटफॉर्म पर और भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ आप अपनी UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, दैट इज अनअकैडमी। चलिए साहब।
ओके, बहरहाल Ruchika Khatri good evening, good evening. Anisha Meena, सभी को मेरा नमस्कार, है ना। निखिल ललित मोहन, अब तो मेरे ध्यान आ गया तेरा नाम भाई, है ना। आकांक, आकाश महाजन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस session में। मैं आपको जानकारी के लिए आपको बता दूं कि हम लोग, हमारा जो आज का टॉपिक है उत्तरवर्ती मुगल सम्राट, है ना, सक्सेसर्स ऑफ Mughal Empire. अच्छा, कौन से सक्सेसर, इसको थोड़ा सा मैं ठीक कर देता हूं। सक्सेसर्स मतलब Aurangzeb के बाद जो मुगल सम्राट बने। अनीशा कह रही हैं सर मैंने आपकी लास्ट वीडियोस देख ली हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने वो वीडियो देखी होंगी और आपने उन वीडियोस में इस बात को गौर फरमाया होगा कि मैंने आपको मुगल साम्राज्य के पतन के बारे में पढ़ाया था कि मुगल साम्राज्य के पतन किन किन कारणों से हुआ। लेकिन ये बात तब तक अच्छी नहीं लगेगी और बेहतर तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक इस पतन के दौर में जो जो मुगल बादशाह हुए और उन्होंने ऐसी क्या कमियां की जिससे वो कारण बने, आपको तब तक बात और बहुत ज्यादा स्पष्ट नहीं हो पाएगी। Samiksha Patel good evening, good evening. Ruchi Khatri, बेटा मेरे को आज आज का समय दे दो आप, मैं आज टेलीग्राम की वो आईडी बनवा दूंगा, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि मुगल बादशाह Aurangzeb के बाद वो कौन से कौन से बादशाह थे। आप जानते हो कि 3 मार्च 1707 को मुगल बादशाह Aurangzeb की डेथ हो गई थी और उसके बाद जैसा कि होना था और जैसा कि होता आया था, सत्ता के लिए संघर्ष शुरू हुआ। और सत्ता के लिए जब संघर्ष शुरू हुए तो संघर्ष शुरू हुए जब बादशाह नए नए बनते चले गए, उन्हें हम कहते हैं उत्तरवर्ती मुगल सम्राट। क्या कहते हैं? उत्तरवर्ती मुगल सम्राट। ये जो उत्तरवर्ती मुगल सम्राट हैं, इन्हीं के दौर में जो साम्राज्य का पतन था, जो साम्राज्य का पतन था, साम्राज्य का पतन बहुत तेज हो गया था। आप मेरी पिछली वीडियोस देखिए ताकि आप इस क्लास में लिंक बना पाएं। इन्हीं की वजह से क्या हुआ, साम्राज्य का बहुत तेजी से पतन होना क्या हो गया था, शुरू हो गया था। और वो सारे कारण जो मैंने आपको लास्ट की कुछ वीडियोस में बताए हैं, वो तो हमने तो पढ़े, इन बादशाहों के दौर में वो सारे कारण गुजरे, चाहे गुटबंदी हो, चाहे सैनिक दुर्बलता हो, चाहे जागीरदारी का संकट हो, चाहे आर्थिक हालात खराब हो, वो इन सब सम्राटों ने उनको भुगता, ठीक है। इनको जिनको हम क्या कह रहे हैं, उत्तरवर्ती मुगल सम्राट। बहरहाल तारीख ध्यान रखिए, 3 मार्च 1707 बादशाह Aurangzeb की मृत्यु का दिन है ये, ठीक है। समीक्षा पटेल स्वागत है आपका, बहुत स्वागत है। सारिक कुरैशी स्वागत है आपका, ठीक है। चलिए माइंड में सेट करो, 3 मार्च 1707 मुगल बादशाह की डेथ हो चुकी है और जैसा कि होना था सत्ता के लिए अब झगड़ा शुरू होगा। क्या शुरू होगा? सत्ता के लिए झगड़ा। हमारा टाइटल है सत्ता को लेकर संघर्ष। यहां पर आप तीन इमेज देख रहे हैं, ये तीनों ही Aurangzeb के जिंदा पुत्र हैं। ये तीनों ही Aurangzeb के जिंदा पुत्र आप देख रहे हैं, जिसमें बहादुर शाह प्रथम है, इसको मुअज्जम के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? शहजादा मुअज्जम, ये सबसे बड़े थे, शहजादा आजम और शहजादा कामबख्श, ये Aurangzeb के तीन जिंदा पुत्र थे। टाइटल है सत्ता को लेकर संघर्ष, की सत्ता को लेकर क्या झगड़ा हुआ।
अनीशा मीना क्वेश्चन का प्लीज। अनीशा बेटा क्वेश्चन में शायद ऊपर चला गया स्लाइड में, आप एक बार दोबारा पूछ लो, बता दूंगा उसको, ठीक है। बहरहाल इन तीनों ही लड़कों में जो कि मुअज्जम, आजम और कामबख्श, आप सबसे पहले मेरी कहानी सुनिए। मैं आपको कहानी आपको बताऊं कि जिस समय Aurangzeb की मृत्यु हुई, Aurangzeb की मृत्यु के समय सबसे ज्यादा नजदीक, सबसे ज्यादा नजदीक यही था Aurangzeb. Aurangzeb की मृत्यु के मृत्यु के समय, मृत्यु के समय यह ही Aurangzeb के पास था। यही व्यक्ति ही Aurangzeb के क्या था, Aurangzeb के पास था। कौन सा व्यक्ति? जिसका नाम है शहजादा मुअज्जम। Aurangzeb की मृत्यु 3 मार्च 1707 को अहमदनगर में होती है। कहां होती है? अहमदनगर में। तो उस समय सबसे ज्यादा नजदीक जो पास में के क्षेत्र में कोई मौजूद था तो वो उसका लड़का जिसका नाम है शहजादा आजम। कौन था? शहजादा आजम। आप तो यूट्यूब पर गुम गए, घूम गए, क्या क्या घूम गया कि गुम हो गया मैं, ठीक है। देखिए तो यही क्या था, Aurangzeb के बहुत वहां पर मौजूद था और यही है जो Aurangzeb को दफनाता है। कहां दफनाता है? कमेंट सेक्शन में बता दो। यह दफनाता है Aurangzeb को औरंगाबाद में। कहां दफनाता है? यही Aurangzeb को औरंगाबाद में दफनाता है। और चूंकि नजदीक थे, पापा के सबसे पास थे, पापा के सबसे क्लोज थे, तो ये खुद को शहजादा, ओ ये खुद को, अरे मैं ये क्या था, एक बार दोबारा लिख देता हूं। यही व्यक्ति Aurangzeb की मृत्यु के समय Aurangzeb के पास था और जब ये व्यक्ति Aurangzeb के पास था तो यही क्या करता है, यही ये यह ही स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है। क्या कर देता है? स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है। क्या कर देता है साहब? स्वयं को इसी व्यक्ति ने क्या घोषित कर दिया? बादशाह घोषित। Aurangzeb के पास था, Aurangzeb को दफनाने वाला शहजादा आजम ही था। क्योंकि शहजादा आजम और Aurangzeb के पास था तो वो क्या कर देता है कि मैं अब नया बादशाह हूं। मैं क्या हूं? नया बादशाह। ठीक है, क्या था ये? नया बादशाह। सर कौन सी बुक पढ़े? प्लीज एनसीईआरटी पढ़िए बेटा, सबसे पहले तो एनसीईआरटी पढ़ो, बाकी बात सारी किताबें बाद में पढ़ना। आप राजीव अहीर पढ़ें या स्पेक्ट्रम पढ़ें, all this things, all this books are the after NCERT. NCERT के बाद पढ़िए आप इन सबको, ठीक है। तो ये क्या कर देता है, जब ये स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है, ये बात नागवार गुजरी इसके बड़े भाई बहादुर शाह प्रथम को। ये सबसे बड़ा यही था, सबसे बड़ा यही है।
सबसे बड़ा यही था। अब क्या हुआ, पापा की डेथ हो गई, पापा की डेथ हुई तो इसने खुद को बादशाह घोषित कर दिया। लेकिन यह बात नागवार गुजरी इसको, इसने कहा कि मैं आपकी बादशाहत को नहीं मानता, तुम बादशाह हो गए अपने घर के, मैं तुमको बादशाह नहीं मानने वाला हूं, ठीक है। हुआ क्या, जब इसने इनको मना कर दिया तो यह भी, यह भी स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है। क्या कर देता है, यह भी स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है। अब सवाल यह निकल कर आया कि म्यान एक है तलवार दो, दोनों ही लोग Aurangzeb की डेथ के बाद खुद को बादशाह घोषित कर चुके हैं। बहादुर शाह प्रथम, मैंने बताया था कि इसका जो नाम है शहजादा मुअज्जम है। क्या है साहब इसका नाम? शहजादा मुअज्जम। अब ये दोनों लोग खुद को बादशाह घोषित कर चुके हैं, अब बादशाह बनेगा कौन ये तो समय ही बताएगा। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, अब आप कहोगे सर शहजादा कामबख्श क्या कर रहे हैं? ये कहा कि भैया एक काम करो, पहले तुम ही देख लो, बाकी हम देख लेंगे जो कुछ बचेगा, पहले आप ही लड़ो। देखिए बहादुर शाह प्रथम जिसने खुद को बादशाह घोषित कर दिया, शहजादा आजम जिसने खुद को बादशाह घोषित कर दिया, आपको क्या लगता है अब ये आपस में लड़ेंगे? आपस में लड़ेंगे, यही हमारा तो टॉपिक है। संघर्ष किसको लेकर? सत्ता को लेकर संघर्ष, और सत्ता को लेकर यह संघर्ष शुरू हुआ बहादुर शाह प्रथम और शहजादा आजम के बीच में, ठीक है। सर बहादुर शाह प्रथम और बहादुर शाह जफर एक है? नहीं नहीं, बहादुर शाह जफर वो सेकंड है, वो लास्ट वाला है, ये बहादुर शाह प्रथम है, ठीक है। इसको शाह आलम भी कहते हैं, ध्यान रखना, इसको शाह आलम प्रथम भी कहा जाता है। एक लाइन कॉन्सेप्ट में आप ध्यान रखते हो, एक लाइन में पूछ सकते हैं, शाह आलम प्रथम भी इसी को कहते हैं। अब क्या हुआ, जब दोनों में झगड़ा हुआ तो इन दोनों में क्या होने वाला है? झगड़ा। इसी झगड़े को कहते हैं उत्तराधिकार का युद्ध। किसका युद्ध? उत्तराधिकार का युद्ध। और यह उत्तराधिकार का युद्ध हुआ Aurangzeb की मृत्यु के बाद। किसके बाद? Aurangzeb की मृत्यु के बाद। शहजादा कामबख्श अभी इस गेम से दूर हैं, है ना, इसी इस गेम से कामबख्श जो हैं वो अभी दूर हैं। अच्छा, कामबख्श हैं कहां? कामबख्श हैदराबाद में है। कहां है? हैदराबाद में। अब आप पूछोगे सर आपने एक बात बताई हमको, हमने आपकी बात मानी भी, लेकिन आप कुछ बात छुपा गए हमसे। क्या छुपा गए? कि आपने ये तो बता दिया कि शहजादा आजम Aurangzeb के पास था, अभी आपने ये भी बता दिया कि कामबख्श वो हैदराबाद में था, आपने ये नहीं बताया कि साहब ये बहादुर शाह प्रथम कहां थे। लो सुनो, ये काबुल में थे। ये कहां थे उस समय? काबुल में। ये महाराज काबुल में थे, ठीक है। और बात करें इनकी उस समय की उम्र की, तो उम्र का तो क्या ही लेना देना है, तिरसठ साल। कितने साल? 63 इयर्स ओल्ड, ठीक है। सोवरन, यहां तक का पॉइंट क्लियर हुए? सोवरन बेटा बात समझ में आ गई, यहां तक तो क्लियर हो गई होगी बात कि सत्ता को लेकर क्या हुआ है, संघर्ष शुरू हुआ। अब ये जो संघर्ष शुरू हुआ, ये जो संघर्ष शुरू होता है, ओके, आगे चलूं, क्या हुआ है सत्ता को लेकर इस संघर्ष में क्या हुआ, ये आप बिल्कुल पिक्चर आपको क्लियर हो गई होगी। मैं सत्ता को लेकर आपको संघर्ष बता देता हूं। देखिए, शहजादा मुअज्जम, शहजादा मुअज्जम और आजम के बीच में, आजम के बीच क्या हुआ? उत्तराधिकार का युद्ध हुआ। किसका युद्ध हुआ? उत्तराधिकार का युद्ध, वॉर ऑफ सक्सेसर। किसका युद्ध हुआ? उत्तराधिकार का युद्ध। देखिए, कुछ मैं आपको बता दूं, शहजादा आजम जो खुद को पहले ही बादशाह घोषित कर चुका है, लेकिन शहजादा मुअज्जम भी क्या कर चुका था? शहजादा मुअज्जम भी लाहौर के पास, लाहौर के पास, लाहौर के पास एक जगह पड़ती है पुल ए शहदौला। कौन सी जगह पड़ती है? पुल ए शहदौला में क्या करता है? पुल ए शहदौला में स्वयं को बादशाह घोषित कर देता है। क्या कर देता है? स्वयं को बादशाह घोषित। अब दोनों ही लोग जब खुद को बादशाह घोषित कर चुके तो अब तो झगड़ा होना है ना, क्या होगा? हाँ, काबुल में था, अब तो झगड़ा होना तय था। जब उत्तराधिकार का युद्ध हुआ, भाई साहब इसी युद्ध को क्या कहते हैं? इसी युद्ध, ये युद्ध लड़ा गया जून 1707 में। कहां लड़ा गया? जून 1707 में आगरा के पास। किसके पास? आगरा के पास जजाव नामक स्थान पर। कहां पर? जजाव नामक स्थान पर, आगरा के पास जजाव नामक स्थान पर क्या लड़ा गया? यह युद्ध लड़ा गया। इसी युद्ध को क्या कहते हैं? इसी युद्ध को कहते हैं क्या साहब? जजाव का युद्ध। किसका युद्ध कहते हैं? इसी युद्ध को कहा जाता है साहब जजाव का युद्ध। किसका युद्ध? जजाव का युद्ध। अगर आपसे एक लाइन में सवाल पूछ ले कि जजाव के युद्ध का संबंध किससे है, तो जजाव के युद्ध का संबंध कि जजाव के युद्ध का संबंध Aurangzeb के बाद जो सत्ता को लेकर झगड़ा हुआ उसके बड़े बेटे मुअज्जम और आजम के बीच में, उस युद्ध से है। ठीक है, कौन सा युद्ध? जजाव का युद्ध। किस किस के बीच में जजाव का युद्ध होता है साहब? किस किस के बीच में हुआ? मुअज्जम, मुअज्जम वर्सेस आजम। परिणाम क्या निकला? परिणाम महत्वपूर्ण है युद्ध का। परिणाम ये निकला कि परिणाम ये निकला आजम की हार हुई। क्या हुई? आजम की क्या होती है? हार। और उसके दो पुत्र, उसके पुत्र जिनका नाम था वजी उल्लाह। क्या नाम था? वजी उल्लाह और बीदर बख्त मारे गए। कौन मारे गए? वजी उल्लाह और बीदर बख्त की क्या होती है, इसी युद्ध में डेथ होती है। बात समझिए, 1707 में यह युद्ध लड़ा गया जिसे जजाओ का युद्ध कहते हैं, ठीक है। आजम की हार होती है और मुअज्जम की जीत हुई। मुअज्जम कौन जीतता है? मुअज्जम की जीत हुई। मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से सत्ता पर बैठा। कहां बैठा? बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से क्या बैठा? बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से क्या बैठा साहब? सत्ता पर बैठा। मैं समझता हूं आप सभी लोगों को यह सारी बात अब समझ में आ गई होगी। मैं जिस गेम को समझा रहा था वो गेम आपके समझ में आ गया होगा कि Aurangzeb के बाद इसके बेटे आपस में लड़े। It is for the become the next successor. Next successor कौन है? वो कौन है उत्तराधिकारी? शहजादा मुअज्जम। और ये किसके नाम से गद्दी पर बैठा है? बहादुर शाह प्रथम के नाम से। ये बहादुर शाह प्रथम किस युद्ध में जीता था बता देना सर? ये जजाओ के युद्ध में जीता था। किसके युद्ध में? जजाओ के युद्ध में। जजाओ का युद्ध कब हुआ था? जून 1707 में हुआ था। कौन कौन उसके बेटे मारे गए थे? वजी उल्लाह और बीदर बख्त भी इस युद्ध में मारे गए थे। ये नाम मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जब आप किसी भी राज्य की लोक सेवा आयोग का पेपर देते हो तो लोक सेवा आयोग में, बल्कि मैं तो कहता हूं कि आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो वहां पर ये फैक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। और जब फिर फैक्ट जब होते हैं तो बच्चा फिर देखे पंखा कितनी तेज चल रहा, इस बात से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब आपने पढ़ा नहीं तो पंखा कितनी भी तेज चले, ठीक है। रविंद्र यादव, मैं यहां पर UPSC के साथ साथ किसी भी स्टेट पीसीएस का प्री भी मैं टारगेट कर रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि मैं अपनी क्लास से बाहर सवाल नहीं जाने दूंगा। इसका आप मेरा विश्वास रखना बस। He titled himself as Bahadur Shah first. इसने खुद को क्या घोषित किया? बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से ये गद्दी पर बैठ गया। यह है सत्ता का संघर्ष। किसका संघर्ष? सत्ता का संघर्ष। ओके, किस युद्ध में? जजाओ के युद्ध में। चलते हैं अपनी मेन मुद्दे पर, जहां से हमने कहानी की शुरुआत की थी। देखिए, ये जीत गए हैं। कौन जीत गए हैं? ये जीत गए हैं। किसको हरा दिया है? आजम को हरा दिया है। किसको हरा दिया है? आजम को हरा दिया है। कीर्ति क्या हो गया है ना? ऐसा क्या देखा जिसे देख के बार बार छुपाया? वो आता था ना पहले बोरोलिन का एडवर्टाइजमेंट, ऐसा क्या देखा जो बार बार छुपाया, ठीक है। पंखे को देखते हैं, हाँ सही बात है, जब पेपर में कुछ आएगा नहीं तो पंखे को ही देखोगे, अरे बड़े शानदार लेंटर गिरा हुआ है, छत की डिजाइनिंग ठीक है, है ना। तो यही होता है, जब कुछ नहीं आता तो फिर अब जब आएगा तभी तो पेपर करोगे, है ना। ठीक है, चलिए साहब, वेरी गुड। अब देखिए, अब बचे कौन? अगर मैं देखूं, ये भाई साहब कट्टूस हो गए, ये भाई साहब गलत हो गए, इन पे कांटा लगा दिया गया, मतलब सॉरी ये रे तो अभी गड़बड़ हो जाती, देख लो।
ये नहीं, ये तो राइट हो गए, ये अपने जीवन में राइट हो गए और ये अपने जीवन में गलत हो गए। अब बचे कौन? बचे ये महाराज, जो कहां हैं? जो कहां हैं? हैदराबाद में है। किस ग्रुप ने बहादुर शाह का साथ दिया था? ईरानी ग्रुप ने बहादुर शाह का साथ दिया था, जिसमें जुल्फिकार खां और असद खां शामिल थे। शुभम मेहरा, अभी मैं बहादुर शाह पे आ रहा हूं तो मैं अभी सारी चीजें बताऊंगा, फिलहाल मैं इसको लड़ा तो लूं, ठीक है। देखिए, इसको वर्ष 1709 में हराया गया। कब हराया गया? वर्ष 1709 में इसे क्या किया गया? परास्त किया गया। ठीक है, ये वाली बात क्लियर हुई? बात क्लियर है? क्लियर है तो थम्स अप कीजिए जल्दी से, तेजी से थम्स अप करो। UPSC mains भी साथ साथ ही पढ़ाओगे? देखो ऐसा है कि मेरा कॉन्सेप्चुअल अप्रोच तो सारा ही है। मैंने कहा कि जो पेपर फर्स्ट होता है, पेपर फर्स्ट में आपकी हिस्ट्री आती है UPSC mains के पेपर फर्स्ट में, है ना। लेकिन प्रीलिम्स में भी आजकल अच्छा खासा कॉन्सेप्चुअल लेवल आ रहा है, तो उसमें असल में जो सेक्शन है वो कल्चर वाला है। मैं सारी चीजें कवर करके चल रहा हूं, है ना, चिंता ना करें। दीपक कुमार फ्यूचर ias, कैसे हो डीएम साहब? ठीक है, हो गया, क्लियर होगी बात? थम्स अप करो जल्दी। कनक, दीपक, शुभम मेहरा, अगर क्लियर हो तो जल्दी करिए। ओके ओके ओके, क्यों परेशान हो रहे हो सर? सो जाओ पंखू, सुधर जा तू, पहचान गया मैं तुझे, ये समझ ले तू। आगे चलिए, अब क्या हुआ? बहादुर शाह फर्स्ट क्या बैठ गए हैं? गद्दी पर बैठ गए हैं। ये रहे बहादुर शाह फर्स्ट गद्दी पर बैठे हैं, है ना। जब बहादुर शाह फर्स्ट गद्दी पर बैठे हैं तो इनको कोई क्या मिला है? इनको ताज नहीं मिला, इनको कांटों का ताज मिला है। ये इनके हिस्से में एक ऐसा ताज आया कि जिसे सिर पर रखते इनकी दिक्कत आ गई। बोले तो बड़े चुभ रहा है। बोले भाई साहब चुभेगा, आपके पिता Aurangzeb स्थिति ही ऐसी पैदा करके गए थे। तुम्हें क्या लगा जब पिता की मृत्यु होती है तो बड़े सिर जब राजा बनता है तो पिता की प्रॉपर्टी नहीं, पिता ने जो लोन लिया होता वो भी बेटे को ही चुकाना पड़ता है। तो जो पिता की समस्या थी वो सीधी सी बात है, वो भी बेटे की ही समस्या रही होंगी। फाइनली बहादुर शाह की क्या क्या समस्याएं थी? बहादुर शाह की समस्या तो बहुत सारी हैं, किस किस को गिनोगे? एक सबसे बड़ी समस्या तो उसका बुढ़ापा है, है ना। सबसे बड़ी समस्या क्या है उसका? बुढ़ापा, ठीक है। लेकिन उससे बड़ी समस्या है जो उसके सामने थी, समस्या नंबर एक, जाट समस्या। ये स्थानीय ताकतें थी जो बहुत ज्यादा बागी हो चुकी थी। दो, मराठों की समस्या। तीन, राजपूतों की समस्या। चार, सिखों की समस्या। एमएक्स प्लेयर पर आजकल एक सीरीज चल रही है, है ना। कौन सी? उस सीरीज का नाम है छत्रसाल। क्या नाम है? छत्रसाल। छत्रसाल अब इस रोल में आएगा। कौन था? छत्रसाल। <coughs> कीर्ति बताऊंगा सारी बातें, है ना। कौन है? छत्रसाल। ये सारी समस्याएं हैं, जाट समस्या, मराठा समस्या, राजपूत समस्या, सिख समस्या, यहाँ छत्रसाल का भी जिक्र होगा। किसका जिक्र होगा यहां पर? छत्रसाल का। ये तो वो ताकतें हैं जो हावी होने की कोशिश कर रही हैं। किस पर? ये ताकतें बहादुर शाह पर हावी होने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन बहादुर शाह की सबसे बड़ी समस्या क्या है? पैसा भी तो नहीं है। जब Aurangzeb की डेथ हुई तो जो शाही राजकोष था उसमें केवल तेरह करोड़ रुपए थे। कितने थे? तेरह करोड़। अब जब चूंकि इसने युद्ध लड़ा तो फाइनली वो भी क्या हो गए, वो भी धीरे धीरे खत्म होने लगे। जाट, मराठा, राजपूत, है ना, और सिख समस्या। हम देखेंगे कि एक एक करके कि ये समस्या आखिर थी क्या, है ना। ये समस्याओं को एक एक करके हम देखेंगे। जब हम इन समस्याओं को पढ़ चुके होंगे तब हम बहादुर शाह के बारे में और भी दो चार बातें देखेंगे जो बहुत जरूरी है पढ़नी। सचिन, सचिन सर आप कहाँ चले गए थे? मैं कहाँ चला गया था? अब जाने की उम्र कहाँ बची है, अब तो जहां है वहीं रहेंगे भैया। ठीक है, चलें, चलो साहब। मराठा समस्या, मराठा समस्या में तीन रोल सबसे बड़े हैं। आप सामने देख रहे हो कि पहले हैं शिवाजी, जो Aurangzeb के पक्के दोस्त थे। बोले सर कैसी बातें कर रहे हो, बहुत कट्टर दुश्मन थे। हाँ, जो Aurangzeb के कट्टर दुश्मन थे और वो पूरे मुगल साम्राज्य को ही उखाड़ फेंकना चाहते थे। ठीक है, है ना। हाँ, सारिक कुरैशी आप देखो उसमें दिखाई है समस्या, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, एक है कौन? शाहू। एक है कौन? संभा। तीन आपको आदमी दिख रहे हैं, लेकिन इस इन तीनों की कहानी क्या है, चलिए मैं बता देता हूं। मराठा समस्या आप सभी जानते हैं, जो छत्रपति शिवाजी हैं, छत्रपति शिवाजी के Aurangzeb से संबंध अच्छे नहीं थे। आप उसी बात को ध्यान करो ना, मैंने कहा कि कोई नई बात थोड़ी थी। जब बहादुर शाह गद्दी पर बैठे, ऐसा नहीं था कि बहादुर शाह जब गद्दी पर बैठे हैं तो बहादुर शाह के सामने कोई नई समस्या आई है। समस्या वही है जो Aurangzeb के समय की थी, बस बेचारे बहादुर शाह के सिरा पड़ी। एक तो बेचारा बुजुर्ग आदमी, ऊपर से ये समस्याएं, फिर भी इसने कहा कि चलो I will manage all the things, मैं धीरे धीरे करके मैनेज करूंगा। आप जानते हो कि छत्रपति शिवाजी और Aurangzeb के संबंध बेहतर नहीं थे। जानते हो कि नहीं जानते? नहीं जानते तो अब जान गए। Aurangzeb के संबंध क्या नहीं थे? बेहतर नहीं थे। और Aurangzeb तो मराठों को पहाड़ी चूहा कहता था। क्या कहता था? संबंध क्या नहीं थे? बेहतर नहीं थे। ठीक है, लेकिन हुआ क्या, काफी कोशिश हुई, खूब झगड़े हुए। अब आपको अक्सर क्या वो आप झगड़े पढ़ा रहे हो? नहीं, वो झगड़े मैं आपको मराठा एम्पायर में ही पढ़ाऊंगा। लेकिन मैं आपको यहां इतनी बात केवल बता दूं कि मराठों के संबंध मुगलों से अच्छे नहीं थे। ठीक है, सच वो एक गाना है ना, मैं भूल गया उसका, हम हिंदुस्तानी नए दौर में लिखेंगे मिलकर नई कहानी, सचिन सचिन प्राचीन भारत भी पढ़ाऊंगा, लेकिन कुछ तुम समझो कुछ हम समझे, है ना। और मुझे उम्मीद है कि मैं समझूं ना समझूं, तुम मुझसे ज्यादा बेहतर समझते हो चीजों को, है ना। ठीक है, चलिए अब बेहतर नहीं थे। आप जानते हो कि एक बार शिवाजी आगरा में मिलने भी गए थे, किससे? Aurangzeb से। और शिवाजी को आगरा में Aurangzeb ने किसमें कैद करवा दिया था? जयपुर भवन में कैद करवा दिया था। वहां से आप जानते हो कैसे वो एस्केप हुए, फिर वो वहां से निकले। लेकिन शिवाजी की मृत्यु के बाद मराठा साम्राज्य में दिक्कत आई। Aurangzeb ने सोचा कि यही मौका है कि मराठों पर हावी हो जाया जाए। मराठों पर क्या हो जाए? हावी हो जाए। Aurangzeb शिवाजी की डेथ के बाद, शिवाजी की डेथ के बाद मराठों पर क्या होना चाहता है? मराठों पर हावी होना चाहता है। क्या होना चाहता है? मराठों पर हावी। लेकिन मराठा जिनका आदर्श था हिंदू पदशाही, वो भी आसानी से हार मानने वाले नहीं थे, बड़े ही जुझारू किस्म के व्यक्ति थे, है ना। तो Aurangzeb शिवाजी की डेथ के बाद मराठों पर हावी होना चाहता है। अब क्या हुआ, मैं पहले आपको इन दो लोगों के बारे में बता दूं। इनके बारे में तो आप जान गए, आपके मन में एक बड़ी क्यूरियोसिटी होगी कि ये साहू कौन है और ये संभाजी कौन है। सर इनके बारे में हमें थोड़ा बताइए, आगे की कहानी हम तब चलेगी, है ना। क्योंकि शिवाजी की डेथ के बाद संभाजी गद्दी पर बैठे। कौन बैठे? संभाजी। लेकिन संभाजी अगर गद्दी पर बैठे हैं तो आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि भाई साहब कि आखिरकार ये संभाजी है कौन। हाँ, साहू का तो मैं बता दूंगा आपको। बाजीराव मस्तानी फिल्म देखी है, वो बैठे रहते हैं ऐसे करके उंगली कि पेशवा की मृत्यु के बाद एक बड़ा संकट खड़ा हो गया है, तभी वो आते हैं कि चीते की चाल और बाज की नजर पर कभी शक नहीं करना चाहिए, है ना। चीते की चाल और बाज की जो ना, तो वो शाहू ही है। लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि इनके शिवाजी से क्या ताल्लुकात हैं, संभाजी कौन है, साहू कौन है, इनके आपके ताल्लुकात आपस में जानने होंगे। ताल्लुकात जानने के लिए मैं आपको बता दूं कि जो शिवाजी हैं, कौन है साहब? शिवाजी कौन है? शिवाजी। शिवाजी के तीन पत्नियां हैं। शिवाजी के कितनी पत्नी है? तीन। संभाजी शिवाजी के पोते थे, हाँ नहीं पुत्र थे, पुत्र नहीं पुत्र थे, ठीक है। देखिए इनकी एक पत्नी का नाम है साईबाई निम्बालकर।
क्या नाम था साहब? साईबाई निम्बालकर। क्या नाम है? साईबाई निम्बालकर, ठीक है। और साहब बल्कि चलो इसको ना एक काम करते हैं, नेक्स्ट पेज पे बताता हूं मैं आपको। आप ये बात समझ लीजिए, हम अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड, मैं नेक्स्ट पेज पे आपको बताता हूं, वहां से थोड़ा अच्छा मैं ब्रीफ आपको बात कर पाऊंगा कि शिवाजी का इनसे संबंध क्या है। मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूं कि शिवाजी की डेथ के बाद, शिवाजी की डेथ के बाद जो गद्दी पर बैठे वो कौन थे? शिवाजी की डेथ के बाद गद्दी पर ये ही बैठे, कौन? ये नए छत्रपति बने थे। तो हमें जानना ये है कि आखिरकार संभा है कौन। मराठा समस्या हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, मराठा समस्या और समस्या कैसी? मराठा समस्या नहीं है, Aurangzeb के लिए, Mughal Empire के लिए ये लोग क्या समस्या पैदा कर रहे थे उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इस पूरी कहानी में तीन सूत्रधार लोग हैं, एक शिवाजी हैं, एक शाहू हैं और एक संभा हैं। हमें इनके बीच का संबंध जानना होगा और एक नंबर पक्का हो सकता है आपका यहां से प्रीलिम्स में, ठीक है। चलिए एक नंबर पक्का कर देते हैं आपका, एक से मतलब एक सवाल पक्का। शिवाजी, शिवाजी, शिवाजी के तीन पत्नियां हैं। इस फैमिली ट्री को समझना भाई। एक है साईबाई निम्बालकर। कौन है साहब? साईबाई निम्बालकर। शिवाजी की एक पत्नी का नाम क्या है? साईबाई निम्बालकर। शिवाजी की एक पत्नी का नाम है सोयराबाई। क्या नाम था? सोयराबाई। और एक है पुलीबाई। कौन है? पुलीबाई। एक बहुत ही शानदार फैक्ट आपको बता रहा हूं, उस फैक्ट से आपको सवाल बन सकता है, ठीक है। मराठा समस्या कौन सी ईस्वी में थी? मराठा समस्या तो मराठा साम्राज्य के साथ ही शुरू हो गई थी, मुगलों से उनकी शुरुआती दौर में ही बिगड़नी शुरू हो गई थी और Aurangzeb सत्रह सौ सात तक रहा, तब तक तो मामला बहुत ही खराब था। देखिए साईबाई निम्बालकर, साईबाई निम्बालकर के जो पुत्र हैं, इनके पुत्र का नाम है संभा। क्या नाम है? संभाजी। फोटो देखी थी ना अभी संभाजी की, वो संभाजी किसके पुत्र थे? वो संभाजी साईबाई निम्बालकर के पुत्र हैं। किसके पुत्र हैं? साईबाई निम्बालकर के पुत्र थे, ठीक है। एक है सोयराबाई, इनके पुत्र का नाम है शाहू, सॉरी राजाराम। क्या नाम था?
सोयराबाई, इनके पुत्र का नाम था राजा राम। क्या नाम है? राजा राम। और ये जो पुलीबाई हैं, रट लो, बहुत शानदार फैक्ट बता रहा हूं, ये वही हैं जो सती हो गई थी। क्या हो गई थी? ये सती हो गई थी। ये क्या हो गई थी साहब? ये सती हो गई थी। तो शिवाजी की तीन पत्नियां साईबाई निम्बालकर, सोयराबाई और पुलीबाई। पुलीबाई जो है शिवाजी की पत्नी, वो सती हो गई थी। अब आगे समझो, संभाजी की जिस शादी हुई, संभाजी की शादी हुई येसुबाई के साथ। किसके साथ हुई? येसुबाई के साथ। और राजा राम की शादी हुई ताराबाई के साथ। किसके साथ हुई? ताराबाई के साथ। इनकी ये तो सती हो गई थी, है ना, इनका कोई पुत्र नहीं था तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखिए अगली कहानी, संभाजी और येसुबाई के पुत्र का नाम है शाहू। ये वही शाहू हैं जो बाजीराव मस्तानी फिल्म में आपको दिखाए गए हैं। किसमें दिखाए गए हैं? ये वही शाहू हैं जो बाजीराव मस्तानी फिल्म में आपको दिखाए गए हैं। राजा राम और ताराबाई के जिस पुत्र की यहां चर्चा होगी उनका नाम है शिवाजी सेकंड। क्या नाम है साहब? उनका नाम है शिवाजी सेकंड। अब मैं समझता हूं कि आपको कुछ बात समझ में आ रही होगी, आपको पिक्चर क्लियर हो रही होंगी जो मैंने आपको उसमें दिखाई थी कि ये तीन आदमी सूत्रधार है पूरी कहानी के, शिवाजी, संभा और शाहू। ठीक है, राजा राम भी सूत्रधार हैं, राजा राम का भी इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन कहानी में इनका ज्यादा वर्चस्व निकलकर, वर्चस्व में मेरे कहने लगा कि इनका जिक्र बार बार आएगा। वर्चस्व किसी का नहीं होता, वर्चस्व तो गलत शब्द हो गया कि इनका सबका सहयोग था, इनका योगदान था। ठीक है, अच्छा, इनकी बे, इनके बेटे की वाइफ थी, डॉटर इन लॉ, हाँ कृति, अब तो क्लियर हो गई होगी। फिर ताराबाई कौन थी? ताराबाई मैंने बता दिया, ताराबाई ये थी। किसी बच्चे का इसमें कोई डाउट हो तो बताओ, ये तो आपको बात समझ में आ गई होगी। शिवाजी की तीन पत्नियां, साईबाई निम्बालकर, सोयराबाई और पुलीबाई। ठीक है, साईबाई निम्बालकर की शादी के सॉरी के पुत्र थे संभा, सोयराबाई के पुत्र थे राजा राम। संभाजी की शादी हुई येसुबाई से, पुत्र हुआ शाहू। राजा राम की शादी है, क्रॉस का अर्थ है वेडिंग, शादी, है ना। <clears throat> इनकी शादी हुई ताराबाई से, इनके पुत्र शिवाजी सेकंड। अब क्या हुआ देखिए, ये जो संभाजी हैं, ध्यान देना, ये संभाजी कहते हैं कि संभाजी एक बहुत बेहतरीन लड़ाका था, लेकिन संभाजी की सबसे बड़ी कमी ये थी कि संभाजी उग्र स्वभाव का, क्रोधी और एक अभिमानी घमंडी व्यक्ति था। कौन? कौन साहब? संभाजी। तो इसको गद्दी पर बिठाने के लिए मना कर दिया था शिवाजी ने कि भैया मेरे डेथ के बाद इसको गद्दी पर नहीं बिठाना। गद्दी पर सबसे पहले बैठे राजा राम। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आपसे तुरंत पूछ ले पीसीएस पीटी में कि ये बताइए शिवाजी का गद्दी पर कौन बैठे, लोग खटाक से मारते संभाजी, गलत हो जाएगा। अगर उसमें राजा राम भी ऑप्शन में है तो आपको राजा राम लगाना है, क्योंकि गद्दी पर तुरंत बाद राजा राम बैठे थे, राजा राम को हटाकर संभा गद्दी पर बैठे थे। बात क्लियर हुई? कई बार यहां गड़बड़ हो जाती है एग्जाम में और आप इसको मतलब इस फैक्ट को पकड़ नहीं पाते हैं। देखिए कैसे, Aurangzeb के बाद, Aurangzeb के बाद, अच्छा एक बात बताओ, शिवाजी की डेथ के बाद सबसे बड़ा पुत्र सत्ता का हकदार है, और सबसे बड़े पुत्र कौन है? सबसे बड़े पुत्र हैं संभाजी। कौन है? सबसे बड़े पुत्र थे संभाजी, ठीक है। संभाजी को मना कर गई, उसके बाद पुत्र कौन बचे? राजा राम। के बाद Aurangzeb लिख दिया मैंने। शिवाजी के बाद, शिवाजी के तुरंत बाद राजा राम सत्ता पर बैठे। कौन बैठे? राजा राम किस पर बैठे? तुरंत बाद राजा राम सत्ता पर बैठे हैं, लेकिन बाद में इन्हें किसने हटा दिया? इन्हें संभाजी ने हटा दिया। किसने हटा दिया? संभाजी ने हटा दिया। ध्यान रखना, किसने हटा दिया था इन्हें? किसने हटा दिया था साहब? इनको संभाजी ने हटा दिया था। अब आप प्रश्न मुझसे पूछेंगे, आप मुझसे पूछे ना पूछे, मैं तो आपको बताऊंगा कि, कि साहब ये बताइए कि जब शिवाजी की डेथ हुई तब संभाजी कहाँ थे? जब राजा राम गद्दी पर बैठ रहे थे तो तभी क्यों नहीं कहा कि डैडी आप इसको क्यों बिठा रहे, मतलब इनकी डेथ के बाद ये गद्दी पर कैसे बैठेंगे, बड़े तो हम हैं। ये कैद थे, संभाजी पन्हाला के किले में कैद थे। लिखो कॉपी पे जल्दी से, तेजी से अभी लिखो इस फैक्ट को कि ये कहाँ थे। ये पन्हाला के किले में कैद थे। कौन से किले में? पन्हाला के किले में ये कैद हुआ करते थे। कौन? उस समय हटा दिया, संभाजी ने हटा दिया। अब हुआ क्या, इनके समय मुगल आक्रमण इन पर होता है। क्या होता है? मुख्य क्या होता है साहब? मुगल आक्रमण, और संभाजी की हत्या कर दी जाती है। क्या कर दी जाती है? संभाजी की हत्या कर दी जाती है। जो बच्चा मुझे यह बता दे कि संभाजी से आखिरकार Aurangzeb को इतनी चिढ़ क्यों थी, संभाजी की क्या कर दी गई? हत्या कर दी गई। क्या कोई मुझे बता सकता है कि Aurangzeb को संभाजी से इतनी चिढ़ आखिर थी तो थी क्यों? बता सकते हो? रविंदर, रविशंकर, विशाल, अनीशा, कृति, रुचि, क्या कनक, क्या आप मुझे बता सकते हो कि आखिरकार संभाजी से इतनी दिक्कत थी क्यों Aurangzeb को? है ना, दिक्कत तो खैर उन्हें पूरे मराठा एम्पायर से ही थी, लेकिन संभाजी से एक स्पेशल दिक्कत ये थी उनको, मैं बता दूं।
संभाजी को किसी ने कैद नहीं किया, हत्या कर दी थी। जुल्फिकार खां गया था लड़ने। अनीशा मीना कौन गया था? जुल्फिकार खां सेना लेकर गया था। देखिए हुआ क्या था, वो पूरी कहानी है, उस कहानी में आप ज्यादा मत जाओ, अगर कहोगे तो मैं बता दूंगा, है ना। शिवा जो संभाजी हैं, इनके साथ एक ब्राह्मण की भी हत्या हुई थी, नाम था कवि कलश। ये निवाड़ी गांव में पकड़े गए थे। बहुत चीजें हैं वो सब मतलब अनरिलेवेंट टाइप की हैं, कोई उसका लेना देना है नहीं। Aurangzeb की कैद में शिवाजी। अच्छा मैं बता दूं हुआ क्या था। खुद Aurangzeb का एक लड़का Aurangzeb से बागी हो गया था और वो साउथ इंडिया में चला गया था। कहते हैं कि संभाजी ने, Aurangzeb भी कहता था कि आपने मेरे बागी बेटे को शरण दी है, इस वजह से भी दोनों पक्ष में खासी टेंशन थी। अच्छा, संभाजी की हत्या हो गई। संभाजी की हत्या के बाद येसुबाई, कौन है येसुबाई? जरा फटाक से देखिए इसमें, देखो तुरंत कौन है येसुबाई। संभाजी की पत्नी येसुबाई और शाहू को क्या कर लिया जाता है? शाहू को कैद कर लिया गया और कैद करके मुगल साम्राज्य में इनको ले जाया गया। अब देखिए जरा, शिवाजी की बात गद्दी पर बैठे थे राजा राम। चलो राजा राम को हटाया, उन्हीं के भाई संभाजी ने, संभाजी की हत्या हो गई। अब गद्दी पर कौन बैठे? या तो संभाजी का बेटा शाहू हकदार है, गद्दी का हकदार है शाहू, लेकिन शाहू को क्या कर लिया गया है? कैद। ऐसी स्थिति में जब संभाजी की हत्या कर दी गई तो राजा राम गद्दी पर बैठे। कौन बैठे? राजा राम गद्दी पर बैठे। हत्या कर दी गई और हुआ क्या? अब राजा राम सत्ता पर बैठे। क्या बैठे? राजा राम सत्ता पर। किस पर बैठे? राजा राम सत्ता पर बैठे। और ये वही राजा राम है, ये वही राजा राम है जिन्होंने मराठों की राजधानी रायगढ़ से सतारा बना दी थी। इन्होंने राजधानी क्या बनाई? रायगढ़ से क्या बनाई थी? सतारा। सतारा राजधानी बनाने वाले कौन थे? सतारा राजधानी बनाने वाले थे कौन? राजा राम। ध्यान दीजिए, जब संभाजी की हत्या हो जाती है, किसकी? संभाजी की हत्या हुई और उनके बेटे को कैद कर लिया गया, तो अब छत्रपति कौन बनेगा? अब छत्रपति बनने के सवाल पर जब लगा तो फिर से राजा राम सत्ता पर आए। अब राजा राम एक बार पहले बन चुके हैं, राजा राम गद्दी पर दूसरी बार बैठे हैं। क्या बैठे हैं? सर संभाजी ने किसी की हेल्प की थी जो Aurangzeb का एनिमी था, Aurangzeb का एनिमी था और खुद Aurangzeb का लड़का अकबर द्वितीय, उसकी हेल्प की थी, इस वजह से चिढ़ता था। हाँ, अकबर नाम था। ठीक है, चलिए, तो इन्होंने क्या बनाई? इन्होंने राजधानी रायगढ़ से क्या बना दी? सतारा। लेकिन एक दिन दिक्कत यह हुई कि राजा राम की भी डेथ हो गई। लोग कहते हैं कि अब गड़बड़ हुई है। सम, चलो ठीक है, शिवाजी की डेथ हुई तो संभाजी गद्दी पर बैठे। बैठना तो शाहू को चाहिए था, गद्दी का वास्तविक हकदार शाहू है, लेकिन चलो शाहू को कैद कर लिया गया तो राजा राम गद्दी पर बैठा दिए। अब राजा राम की भी डेथ हो गई। फाइनली इनकी हुआ क्या, राजा राम की डेथ के बाद, राजा राम की डेथ के बाद, किसके बाद? राजा राम की डेथ के बाद इनका पुत्र शिवाजी सेकंड गद्दी पर बैठा। कौन बैठा? शिवाजी सेकंड। अब मुझे कमेंट बॉक्स में ये आंसर आप करके मुझे बताओ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करो और मुझे ये बताओ कि शाहू क्यों नहीं बैठा। ज्यादा बड़ी बात नहीं है, एकदम बता दो कि सर शाहू बैठेगा कैसे। ये मान लिया कि साहू सत्ता का हकदार है, लेकिन साहू गद्दी पर बैठ नहीं सकता है, जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि शाहू कैद में है, उसके अल्टरनेट में लोग बिठाए जा रहे हैं, और सत्ता कुर्सी एक ऐसी चुंबक जो उस पर चिपक जाता फिर उठता नहीं है, ठीक है। और क्या बैठे, इनका पुत्र शिवाजी सेकंड क्या बैठा सत्ता पर, लेकिन ये एक बच्चा था, अतः इसकी संरक्षक बन गई, इसकी संरक्षक, इसकी गार्जियन बनी ताराबाई। जिस बच्चे को ये बात ना समझ में आई, ठीक है, वो मुझे बताए। पूरी कहानी को देखो एक बार, बात क्लियर हुई। साहू कैद था, नीरू धवन, साहू सर मुगल के कैद में, वेरी गुड। अब आप समझ रहे हो, अब आप कॉन्सेप्ट पे पहुंच रहे हो धीरे धीरे। जेल में था, very good Saurabh, very good, very good Saurabh, बहुत शानदार। चलिए, तो मैं क्या ये मानूं कि आपको ये सारी बात समझ में आ गई है? क्या मैं ये मान सकता हूं? क्या मैं ये मान सकता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई थी? तारा भाई, ताराबाई क्या बनी? गार्जियन बन गई है शिवाजी सेकंड की, जो बच्चा था राजा राम की डेथ के बाद। क्या मैं ये मानूं कि आपको बात समझ में आ गई है? कमेंट बॉक्स में बताइए करके, जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताओ, एंड सब कर दो तुरंत, ताकि मैं आगे चल दूं। काफी गर्मी है आज, वेरी गुड। देखो अब क्या हुआ, अब आता है समय एक जैसा नहीं रहता ना, संकट अकेले मराठों पे ही थोड़ी था, और लोगों पे संकट आया। अब आता है वर्ष 1707। आप जानते हो कि इस वर्ष Aurangzeb की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। क्या हो जाती है? Aurangzeb की मृत्यु। और मैंने आपको बताया था कि जब Aurangzeb की मृत्यु हुई तो फाइनली क्या हुआ, बहादुर शाह प्रथम सत्ता पर बैठे। क्या बैठे साहब? बहादुर शाह फर्स्ट क्या बैठे हैं साहब? सत्ता पर। किस पर बैठे? बहादुर शाह फर्स्ट किस पर बैठे हैं? सत्ता पर बैठे हैं, ठीक है।
सर संरक्षक क्या है? संरक्षक है, संरक्षक का अर्थ होता है गार्जियन। जो बच्चा होता है वो अपने डिसीजन खुद नहीं ले सकता है, तो कहते हैं कि बच्चा तो राजा है, लेकिन एक बड़े को हम इसका गार्जियन बना रहे हैं ताकि ये क्या करे, ये इससे पूछ के काम करे। ठीक है, देखिए बहादुर शाह क्या बैठे सत्ता पर। अब क्या करते हैं बहादुर शाह मराठा समस्या पर क्या करते हैं, मराठा समस्या पर क्या करते हैं, विचार करते हैं। क्या करते हैं? विचार, कि आखिरकार क्या किया जाए। कौन? बहादुर शाह फर्स्ट क्या करते हैं, मराठा समस्या विचार। चलिए जी चलिए, अब देखिए जरा, अरे एसी चल रहा है, एसी पता नहीं गर्मी आज हो ही ज्यादा रही है, समझ में नहीं आ रहा, बहुत गर्मी है। ठीक है, कोई बात नहीं। देखिए भाई एक मिनट, अब बहादुर शाह के पास दो ऑप्शन है मराठों से निपटने के। बहादुर शाह के पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन एक, वो जाए सेना लेकर और जो उसके पिता ने किया वही करे, धन फूके, समय की बर्बादी करे, व्यापार ठप कर दे, शासन ठप कर दे, गुटबंदी को और बढ़ावा दे, या तुम साउथ में जाओगे तो नॉर्थ इंडिया वाले हावी हो जाएंगे, या तो वो ये करे। या फिर उसके पास एक और ट्रिक भी है। वो ट्रिक ये कह रही है कि यार अगर मैं शाहू को रिहा कर दूं, किसको रिहा कर दूं, ध्यान देना, किसको रिहा कर दूं, शाहू को रिहा कर दूं, तो सीधी सी बात है कि शाहू कहां जाएगा, मराठा एम्पायर में। और उसकी जो चाची है, कौन है उसकी चाची, जरा कमेंट करना मुझे बताना, देखूं आप कहां हो, बताइए जरा, बताना मुझे, बताओ शाहू की चाची कौन है, कमेंट करो जल्दी। शाहू की चाची है कौन? नीरू, अनीशा, सौरभ, निखिल, रविशंकर भट्ट, बताना जरा चाची कौन है, शाहू की चाची कौन है यहाँ? Tarabai, very good. Shahu को अगर छोड़ दिया जाए तो शाहू मराठा साम्राज्य में जाएगा और वो अपनी चाची ताराबाई से कहेगा कि चाची जी, जिस गद्दी पर आप और आपके पुत्र विराजमान हैं, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये गद्दी मेरे पिता शंभा की थी, चूंकि मैं कैद में था इसलिए मैं गद्दी पर नहीं बैठ पाया, चूंकि मैं अब आ गया हूं, rowdy Rathore I am back, मैं आ गया वापस, तो गद्दी कृपया करके चुपचाप मुझे दे दीजिए।
अब ताराबाई, मैंने बताया था कि भाई साहब कुर्सी होती है चुंबक, जो उससे एक बार चिपक गया वो कभी उस कुर्सी को छोड़ना नहीं चाहता। ताराबाई कहेगी कि देखो भाई साहब ऐसा है, मिस्टर साहू कुमार, चाची भतीजे का रिश्ता रहा अलग, गद्दी तो नहीं देंगे। और आपस में ही मराठों में क्या हो जाएगा, झगड़ा। जब मराठे आपस में ही झगड़ा करेंगे गद्दी के लिए तो मराठे कमजोर हो जाएंगे और मराठों का ध्यान मुगल साम्राज्य से हट जाएगा। बहादुर शाह की ट्रिक काम कर गई। क्या कर गई? बहादुर शाह की ट्रिक क्या कर गई? काम कर गई। देखिए क्या हुआ, हुआ क्या, पर विचार किया, विचार किया तथा शाहू को रिहा कर दिया। क्या कर दिया? शाहू को रिहा कर दिया। अच्छा, कई बार एक सवाल पूछा जाता है कि who released Shahu, who released Shahu, Shahu को रिहा करने वाला मुगल बादशाह कौन था? शाहू को रिहा करने वाला मुगल बादशाह था बहादुर शाह प्रथम। कौन था? बहादुर शाह प्रथम। बहादुर शाह सत्ता पर कैसे बैठा? क्योंकि वो उनकी तो डेथ, क्या क्या लिखा है, क्योंकि उनकी तो डेथ हो गई थी। किस बहादुर शाह की डेथ हो गई थी? ए विशाल, किसे मार दिया भैया? अभी कहां मर गए बहादुर शाह? बहादुर शाह 1712 में मरेंगे, बहादुर शाह जिंदे हैं अभी। क्या हो गया इतना गुस्सा बहादुर शाह के प्रति क्यों? ठीक है सोयरा भाई, मैं नहीं समझ पा रहा आपका क्वेश्चन, आप कहना क्या चाह रहे हैं my dear friend, अब क्लियर करके बताओ कि पूछना क्या चाह रहे हो। चलिए, शाहू को रिहा कर दिया। जब शाहू को रिहा कर दिया, अब क्या हुआ? शाहू सत्ता को लेकर ताराबाई से क्या करता है? ताराबाई से क्या करता है साहब? ताराबाई से झगड़ा। झगड़ा क्या था? युद्ध ही हो गया था, that is युद्ध। और इसी युद्ध को कहते हैं, कौन सा युद्ध कहते हैं इसे? बताने वाले को एक रुपए इनाम। खेड़ा का युद्ध। क्या कहते हैं? खेड़ा का युद्ध। क्या कहते हैं? The battle of Kheda, battle of Kheda. ठीक है, बैटल ऑफ खेड़ा में देखिए, बैटल ऑफ खेड़ा के क्या परिणाम हुए उसको थोड़ा जानो, जरूरी है जानना। किसका युद्ध? खेड़ा का युद्ध।
इस युद्ध में एक आदमी का नाम मैं लिखने जा रहा हूं। इस युद्ध में बालाजी विश्वनाथ, कौन? बालाजी विश्वनाथ, कौन? बालाजी विश्वनाथ ने साहू का साथ दिया था। किसका साथ दिया था? साहू का साथ दिया था। किसका साथ दिया था? साहू का साथ दिया था। हाँ जी, अब मुझे ये बता दो कि बालाजी विश्वनाथ कौन है? ये नया आदमी चर्चा में आया है साहब, इनका नाम क्या है? बालाजी विश्वनाथ। मैं बताऊं क्योंकि समय का अभाव है। बालाजी विश्वनाथ पेशवा बाजीराव मस्तानी के पिता हैं। कौन है बालाजी विश्वनाथ? बालाजी विश्वनाथ पेशवा बाजीराव प्रथम के पिता हैं बालाजी विश्वनाथ। और वो पेशवा बाजीराव प्रथम जिसको बाजीराव मस्तानी फिल्म में जिनके रोल को अदा किया है रणवीर सिंह ने, बाजीराव पेशवा बाजीराव के पिता थे। कौन है ना, कौन थे? बाजीराव प्रथम के पिता हैं बालाजी विश्वनाथ। अच्छा, इस युद्ध में हुआ क्या? इस युद्ध में एक बात और भी हुई। इस युद्ध के बाद मराठा साम्राज्य कितने भागों में टूट गया? दो भागों में। कैसे कैसे? असल में मराठा एम्पायर ही टूट गया है। कैसे? उत्तर के मराठे, दक्षिण के मराठे, नॉर्थ वाले मराठा, नॉर्थ के मराठा, और एक होते थे साहब साउथ के मराठा। किसके मराठा? साउथ के मराठा। नॉर्थ में कौन राज कर रहा था? नॉर्थ में राज कर रहे थे शाहू। कौन कर रहा था? शाहू। क्लियर हुई बात? कौन कर रहे थे? अर्थक्वेक आया अभी, मुझे तो महसूस नहीं हुआ है। कहां आया है अर्थक्वेक? देखिए, और सा-, साउथ में राज कौन कर रही थी? ताराबाई। उत्तर भारत के मराठे, सॉरी नॉर्थ वाले मराठे, उत्तर भारत के नहीं, सॉरी नॉर्थ के मराठे सतारा से शासन चलाते थे। कहां से? सतारा से। और साउथ वाले चलाते थे कोल्हापुर से। अब मैं समझता हूं आप सभी लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी कि किस प्रकार से।
अभी अ, अनिशा मीना कोशिश करूंगा मंडे से बढ़ाने की, मैं खुद सोच रहा हूं, मैं खुद सोच रहा हूं कि क्लास को आधे घंटा और बढ़ा दूं, है ना। मैं और कोशिश कर रहा हूं कि क्लास को आधे घंटे में खुद कोशिश कर रहा हूं, कल मंडे से देखते हैं, क्योंकि अभी तो शेड्यूल फिक्स हो, हो जाता ना ये पूरे एक हफ्ते का, तो इस पर तो बढ़ा नहीं सकते, अगली बार से हम इस उससे देखते हैं क्या ना मंडे से। देखिए बड़ी चालाकी से बहादुर शाह प्रथम ने मराठों की समस्या को सुलझा दिया, मराठे आपस में ही लड़वा दिए, ये लड़ रहे मराठे आपस में। किस युद्ध में? खेड़ा के युद्ध में। हु रिलीज शाहू, बहादुर शाह प्रथम ने शाहू को क्या किया था? रिलीज किया था। ठीक है, हिमांशु कुमार अगर किस बार की बारहवीं पास हो, पहले बेटा बारहवीं करो, उसके बाद तो चिंता ना करो। ठीक है, गुरुत्व कहाँ हुआ है गुरुजी, पता करवाओ, कल अगर आया होगा तो कल पता करा देंगे, चिंता ना करो। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको बात? ये वाली बात आपको क्लियर हुई बात? बोलिए साहब, बोलो, बात क्लियर हो गई? बोलो। अनिशा, नीरू, आर्या, आपको बात क्लियर हुई? बोलो, ये सारी बातें क्लियर हो गई है ना अब आपको? ओ, अरे कुछ तो बता दो, यस नो, ओके, क्लियर हो गई है सारी बात। तो ये थी मराठा समस्या बहादुर शाह की, और बड़ी चालाकी से शाहू को रिहा करके मराठों को आपस में लड़वा के बहादुर शाह प्रथम ने इस समस्या को क्या कर दिया था? सुलझा दिया था। ठीक है, ओके, अब हम वहीं आते हैं अपने जिस पर मुद्दे पर हमको जाना था। क्यों जी, अब समझ गए ना कौन है शाहू? शिवाजी के पोते हैं शाहू। शिवाजी के कौन थे? पोते हैं शाहू, और इन्हीं शाहू को रिहा किया गया था। क्या किया गया था? रिहा किया गया था। अब आपको क्लियर हो गई होगी बात। और संभाजी के पुत्र हैं शाहू, ठीक है, और इन्हीं की क्या कर दी गई थी? इन्हीं की हत्या कर दी गई थी। क्या कर दी गई थी? हत्या कर दी गई थी। ओके बेटा, हेल्प कर देंगे तेरी, अभी तो है ना, अगली क्लास में देखते हैं। ठीक है भाई, हाँ अभी तो फिलहाल तुम बारहवीं का सिलेबस दोबारा पढ़ो, जैसे हालातों में पास हुए हैं लोग। ठीक है भाई, चलिए अपनी वाणी को यहाँ विराम देता हूं मैं, है ना, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका हमारे और हमारे साथ ये session बड़ा शानदार रहा होगा, चीजें आपको समझ में आई होंगी। और अगर आप क्लास को पसंद कर रहे हैं, आपको चीजें समझ में आ रही हैं, तो मुझे आपसे एक उम्मीद है, वो उम्मीद है कि आप क्लास को शेयर करते चलिए। क्या करिए? शेयर। ठीक है, ये मेरी यूट्यूब पर ही चल रही है अनीशा, यूट्यूब पर ही चल रही है मेरी क्लास ये।
ठीक है, ये यूट्यूब पर ही आपकी क्लास चल रही है। ठीक है, तो मुझे पूरी उम्मीद है, एक तो सब लाइक करते चलें, शेयर कर चलें, और क्लास कैसी लगी आप इसके बारे में कमेंट जरूर करा कीजिए, है ना। कमेंट करने से क्या होता है कि हमें भी कुछ चीजें पता चलती हैं, है ना, ताकि हम अपनी क्लास को और बेहतर कर सकें, है ना। आप कमेंट भी करते चलिए। ओके, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, Unacademy UPSC Hindi, ये एक यूट्यूब चैनल है, है ना, और यहाँ पर रोज 10 बजे 10 पी एम पर हिस्ट्री की क्लास होती है। एक जगह और मेरी क्लास चल रही है, आप जानते होंगे, सुबह 10 बजे चलती है एक क्लास, एग्जाम मेड इजी नामक चैनल पर मेरी सुबह क्लास चलती है, जहां पर मैं ज्योग्राफी आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। ठीक है, और मुझे पूरी उम्मीद है मॉर्निंग में मौर्य बॉय मॉर्निंग में होती है, मॉर्निंग में होती है ज्योग्राफी क्लास सुबह 10 बजे, और चैनल का नाम है एग्जाम मेड इजी। क्या नाम है? एग्जाम मेड इजी चैनल का नाम है, उस पर मेरी ज्योग्राफी की क्लास होती है। ठीक है, ठीक है। अरे सर नहीं, और सब की भी होती है क्या? मुझे और जानकारी नहीं है, तो आप उसमें शेड्यूल में आप देख सकते हो। ठीक है, Unacademy UPSC CSE Hindi को आप सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ आपका बड़-, है ना, और जो आपको ऑफर्स मैंने आपको बताए थे आप उनको परचेज कर सकते हैं, है ना। सर मॉर्निंग में कब पढ़ाएंगे? मॉर्निंग में पढ़ाऊंगा निखिल सुबह 10 बजे, है ना, 10 बजे पढ़ाऊंगा। क्या पढ़ाऊंगा? 10 बजे, जिसमें मेरा क्या चल रहा है, जिसमें चल रही है हमारी ज्योग्राफी। अभी हमारी ये टॉपिक हमारा खत्म नहीं हुआ, ये टॉपिक हमारा कल भी कंटिन्यू रहने वाला है। क्योंकि कंटिन्यू इसलिए रहने वाला है क्योंकि अभी तो हमने किसके बारे में बात की है, केवल मराठा समस्या के बारे में बात की है। अब हम जाट समस्या के बारे में बात करेंगे, सिख समस्या के बारे में, राजपूत समस्या के बारे में, और जितने फैक्ट आए, जितने कॉन्सेप्ट आए, यहां से आप एक बात तो समझ गए होंगे कि सर सवाल तो यहां से बनेगा, सवाल तो यहां से बनने वाला है। ठीक है, ओके। 8 बजे वाली कल नहीं, 8 बजे वाली मैं कोशिश करूंगा मंडे ट्यूसडे में लूंगा, क्योंकि वो शेड्यूल हो जाता है ना एक बार, तो उसको शेड्यूलिंग करानी पड़ेगी उसकी मुझे। ठीक है शुभम मेहरा, ओके जी, धन्यवाद साहब, नमस्कार।